छोटे छोटे सेंटेंसेस सोचकर देखिए। पागल हो गया है, बीमार हो गया है, बड़ा हो गया, अमीर हो गया है, गुस्सा हो गया, मान गया है, पुराना हो गया है, बूढ़ा हो गया है, महंगा हो गया, मुश्किल हो गया। अब ऐसे छोटे छोटे सेंटेंसेस है ना, बड़े परेशान करते हैं, English में बनते नहीं है, बट don't worry, आज पूरा पैटर्न लेकर आया हूं आपके लिए, इन सभी की English बताऊंगा और एग्जांपल भी दूंगा, तो इनकी English तो आज पक्का आपको आ जाएगी। इस छोटी सी वीडियो में शुरुआत करते हैं एक एक करके। भाई देखो, सबसे पहला वाला है पागल हो गया है। अब किसी को भी कहना ना यार वो तो पागल हो गया है, अरे यार वो पढ़ते पढ़ते पागल हो गया है, वो वहां पर रहते रहते पागल हो गया, इसे English में कैसे बोलेंगे सुनिए। इसे अंग्रेजी में बोलेंगे दोस्तों गॉन मैड, गॉन मैड। अब ये गो की थर्ड फॉर्म है क्योंकि परफेक्ट टेंस है तो इसलिए गॉन लिखना पड़ रहा है। जैसे मुझे अगर बनाना है वो पागल हो गया है, तो वो यानी ही है ना, ही हैज अब गॉन मैड, गॉन मैड। आप इसकी जगह ही की जगह शी भी लगा सकते हैं, किसी का नाम भी लिख सकते हैं, या फिर आप अगर आई you we दे का प्रयोग करते हैं तो हैज की जगह हैव लगाते हुए सेंटेंस को बना सकते हैं। सो पागल हो गया है, गॉन मैड, कितना सिंपल है दोस्तों। आगे देखिए, अगला वाला है बीमार हो गया है। अब ऐसे भी यूज करते हैं, यार वो ऑफिस नहीं आएगा, बीमार हो गया है, यार आज उसकी छुट्टी हो, बीमार हो गया है, यार वो क्लास में नहीं है आज, वो बीमार हो गया है। इसे कैसे बोलेंगे? बड़ा सिंपल है यार। इसे अंग्रेजी में आप कुछ इस तरीके से बोल सकते हैं, गॉट सिक, गॉट सिक। यहां पर मैं एक चीज क्लियर कर दूं, आप सिक की जगह इल का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन कोई बड़ी बीमारी हो जाए गंभीर जिसका इलाज लंबा चलेगा तो इल का यूज करेंगे। और छोटी मोटी बीमारियां, सर्दी जुकाम है ना, खांसी नजला, ये सब बड़ी छोटी छोटी बीमारी होती है, हफ्ते हफ्ते में हफ्ते भर में खत्म हो जाती है, तो सिक का यूज करेंगे, तो यही वाला यूज करते हैं। आज वो ऑफिस नहीं आया, हाँ सर वो बीमार हो गया है, लड़की है वो बीमार हो गई है, तो कैसे बोलेंगे? She has, है ना, हैज गॉट सिक। ये देखिए, she has got सिक। हम इसे ऐसे ही बोल सकते हैं, ये हटा सकते हैं, she is, is का प्रयोग अगर करेंगे, अगर हैज है तो गॉट लगाना पड़ेगा, she sick, वो बीमार है, फिर गई है या गया है नहीं होगा, खाली बीमार है, और बीमार हो गया है तो हैज हैव का प्रयोग करते हुए गेट गॉट का प्रयोग करेंगे। दो बीमार हो गया है गॉट सिक या गॉट इल। नेक्स्ट वाला देखेंगे दोस्तों, अगला वाला है बड़ा हो गया। अरे यार तुम्हारा लड़का तो बहुत बड़ा हो गया है, अरे यार आपकी लड़की बहुत बड़ी हो गई है, भाई बच्चा तो बड़ा हो गया, ऐसा हम बोलते हैं ना। अब इसे English में कैसे बोलेंगे? बहुत ही सिंपल तरीका है, इसे बोलेंगे यंग नाउ, यंग नाउ ऐसे बोलेंगे। हालांकि इसे ग्रोन भी बोल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा स्टाइलिश तरीका है यंग नाउ बोलने का। अरे यार आपका वो लड़का था ना सोनू, कल मैंने उसे देखा, वो तो बड़ा हो गया, सोनू बड़ा हो गया, तो इसे कैसे बोलेंगे? Sonu is young now, young now ऐसे भी बोल सकते हैं। या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं सोनू हैज ग्रोन यंग, है ना, ग्रोन यानी ग्रो हो गया, बड़ा हो गया, इस तरीके से। ये बहुत सिंपल और बेसिक तरीका है, इसे अपनाइए। बड़ा हो गया है किसी को बोलना यंग नाउ। आगे देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट वाला आता है अमीर हो गया है। यार वो तो बड़ा अमीर हो गया भाई, पैसा ही पैसा उसके पास, अरे उसका बिजनेस बड़ा अच्छा, बहुत अमीर हो गया वो, ये बोलने में आता है अक्सर। ये कैसे बोलेंगे? इसे बोलने का बहुत सिंपल तरीका है और आप इसे अंग्रेजी में बोलेंगे बीन रिच। बीन रिच है ना, मिस्टर बीन की याद आ गई इधर, बीन रिच। अरे सुमित अमीर हो गया है, सुमित है ना, तो लिख देंगे सुमित अब अमीर हो गया है, हैज बीन, हैज ये तो हैज हो गया, अब पूरा लगाएंगे बीन रिच। ये देखिए, तो यहां पे हमने इस पूरे फ्रेज को यहां पे यूज किया इस तरीके से, तो बीन रिच, ये देखिए अमीर हो गया है, सुमित हैज बीन रिच, वो अमीर हो गया, ही हैज बीन रिच, मैं अमीर हो गया, आई हैव बीन रिच। तो ऐसे बीन के साथ रिच लगा देंगे, अमीर हो गया है, पूरा आ जाएगा इसमें हो गया है। अगला वाला देखेंगे। नेक्स्ट वाला दोस्तों गुस्सा हो गया है, ये भी बहुत ज्यादा यूज करते हैं हम, यार मुझसे बात नहीं कर रहा, क्यों गुस्सा हो गया है, यार वो यहां पार्टी में नहीं आई, क्यों गुस्सा हो गई है, गुस्सा हो गया है, गुस्सा हो गई है, गुस्सा हो गए हैं। इसे English में बोलने का तरीका सिंपल है, आप इसे बोल सकते हैं गॉट एंग्री। गॉट एंग्री, यार रानी आज नहीं आई, हाँ यार वो गुस्सा हो गई है, रानी गुस्सा हो गई है। सो बहुत सिंपल है, रानी लिखेंगे हैज है ना got angry, A N G R Y, Rani has got angry. तो गॉट एंग्री गुस्सा हो जाना, आई हैव गॉट एंग्री, मैं गुस्सा हो गया हूं, मैं आई हैव है ना, और वही आगे जोड़ देंगे गॉट एंग्री, मैं गुस्सा हो गया हूं। तुम गुस्सा हो गए, यू हैव गॉट एंग्री। पापा गुस्सा हो गए, फादर हैज गॉट एंग्री। अलग अलग तरीके से आप बना सकते हैं। नेक्स्ट वाला दोस्तों आता है इसके बाद मान गया है, यार वो जाने के लिए मान गया है, यार वो यहां आने के लिए मान गई है, वो यहां पढ़ने के लिए मान गए हैं, वो यहां बैठने के लिए मान गए हैं। ये बहुत सारे वाक्य होते हैं छोटे छोटे जो अक्सर यूज करते हैं। इसे English में कैसे बोलेंगे? इसे अंग्रेजी में बोलेंगे एग्रीड टू। एग्रीड टू। जैसे पापा मुझे पैसे देने के लिए मान गए हैं, है ना, तो कैसे बोलेंगे? पापा, फादर, सबसे पहले पापा को पापा भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फादर हैज, अब क्या करेंगे, मान गए हैं, एग्रीड टू, एग्रीड टू किस लिए? मुझे पैसे देने के लिए। Give me money, give me money, M O N E Y, ये लीजिए हो गया। Father has agreed to give me money, हो गया। तो यहां पे एग्रीड टू ये हो गया, मैं जाने के लिए मान गया हूं, I have agreed to go. वो आने के लिए मान गया है, he has agreed to come. ऐसे आप अलग अलग तरीकों से इसको बनाइए दोस्तों। नेक्स्ट वाला देखेंगे, इसके बाद आता है पुराना हो गया है, अरे यार ये पैंट तो पुरानी हो गई है, अरे ये फैशन पुराना हो गया है, अरे यार ये कार अब पुरानी हो गई है। कितनी सारी चीजों को हम देख के कहते हैं ना ये पुराना हो गया है, अब इसे मत लो, कुछ नया ट्राई करो। किसी का फोन देख के भी कहता है अरे अब तो अब तो आईफोन जो है सेवनटीन सिक्सटीन आ गया है, ये फोर्टीन तो पुराना हो गया है, थर्टीन तो पुराना हो गया है। तो इसे English में बोलेंगे आउट ऑफ फैशन। ये एक तरीका हो सकता है आउट ऑफ फैशन। जैसे ये टी शर्ट ना पुरानी हो गई है, ये बेकार है, अब ये कोई नहीं पहनता, इसे मत खरीदो। ये T shirt, the T shirt, या दिस भी कर सकते हैं, this T shirt क्या हो गई है? पुरानी हो गई है, is out of fashion, out of fashion, ये लीजिए हो गया आउट ऑफ फैशन। तो यहां पे किसी भी चीज को जब आपको पुराना दिखाना हो, which is not in fashion, so we can say out of fashion. So ऐसे आप यूज कीजिए बहुत सारी चीजों को अलग अलग। यार ये कंप्यूटर दूसरा ले, दूसरा ले लो, this is out of fashion. अगला वाला दोस्तों आता है बूढ़ा हो गया है। ये किसी व्यक्ति को हम बोल सकते हैं, अरे वो तो बूढ़े हो गए हैं जी, हाँ यार वो तो देखो हमारा दोस्त था, हमारे साथ ही खेलता था, बूढ़ा हो गया है। तो हम बहुत सारे लोगों को ऐसे बोलते हैं, इसे English में बोलने का तरीका सुनेंगे दोस्तों। बूढ़ा हो गया है is grown old, grown old. हमने यंग के साथ भी इसे यूज करके देखा था, मैंने कहा था आप लगा सकते हैं। ऐसे ही किसी को बोलना है बुजुर्ग हो गए हैं, बूढ़े हो गए हैं, या अपने साथ का कोई था तो बूढ़ा हो गया है, तो ग्रोन ओल्ड। जैसे मुझे कहना है यार वह बूढ़ा हो गया या मेरे, आ, अंकल बूढ़े हो गए हैं, so my uncle, my uncle has grown old, grown old है ना, ये लीजिए हो गया, my uncle has grown old, ये बना दिया। मैं अपने आप को कहूं यार अब नहीं पढ़ाया जाता तो कमर में दर्द हो जाती है पढ़ाते पढ़ाते। आई हैव, आई हैव आगे जोड़ दो ग्रोन ओल्ड, ऐसे। तो आप इसे भी अलग अलग तरीके से बना सकते हैं, बहुत बढ़िया तरीका है ग्रोन ओल्ड। नेक्स्ट वाला देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट वाला है महंगा हो गया है। ओहो यार मोबाइल ना आजकल महंगे हो गए हैं, यार आलू महंगे हो गए हैं, भाई कंप्यूटर बहुत महंगा हो गया है, यार टीवी मतलब यार टीवी बड़ा महंगा हो गया है। सो कैसे बोलेंगे इसको महंगा हो गया है? सुनिए, इसको बोलने का तरीका बड़ा आसान है और वो है प्राइसेस अराइजन। देखिए अराइज का मतलब होता है उठना, अराइज की सेकंड फॉर्म रोज और थर्ड फॉर्म अराइजन वही है, क्योंकि परफेक्ट टेंस नजर आ रहा है तो अराइजन। जैसे मोबाइल की कीमतें बढ़ गई हैं या मोबाइल महंगा हो गया है, सो मोबाइल, सबसे पहले हम मोबाइल लिख लेंगे, है ना, प्राइसेस, प्राइसेस है ना, हैव अराइजन, अराइजन, ये ऊपर वाला जो है, इसको दो भागों में लिखना पड़ेगा हमें। सबसे पहले आपको जिस सामान का नाम लिखना है उसके साथ प्राइसेस लिखिए और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे, ये हेल्पिंग वर्ब है, और उसके बाद बाकी का बचा हुआ पार्ट अराइजन। जैसे मुझे कहना है कि भाई आजकल टीवी महंगे होते हैं, हो गए हैं, टीवी प्राइसेस हैव अराइजन, है ना। आलू महंगे हो गए हैं, potato prices have arisen. Price singular has लगाएंगे, प्राइसेस प्लूरल हैव लगाएंगे। तो इस तरीके से कैसे कोई भी चीज महंगी हो जाए तो आप लगाएंगे अराइजन के साथ। दोस्तों नेक्स्ट वाला है मुश्किल हो गया है। यार आजकल ना पढ़ना मुश्किल हो गया है, यार आजकल ना किसी से बात करना बड़ा मुश्किल हो गया है, भाई आजकल उससे मिलना बड़ा मुश्किल हो गया है, जब से उसकी नौकरी लगी है मिलता ही नहीं है। कैसे बोलेंगे? सुनिए, मैं आपको ढेर सारे एग्जांपल ऐसे मुंह जबानी दे देता हूं ताकि आप इस पे सेंटेंसेस बनाएं, मन में सोचें। अब आप लिख सकते हैं इसको it's tough now, it's tough now. जैसे मुझे कहना है कि जो है उससे मिलना मुश्किल हो गया है जब से उसकी जॉब लगी है। सो आप इसे ऐसे बनाएंगे, इट्स है ना tough now, now to meet her, तो यानी उससे लड़की है तो मीट हर now to, और लड़का है तो मीट हिम, माना कि लड़का है तो हम हिम लिख देते हैं। It's tough now to meet him. ऐसे पढ़ना मुश्किल हो गया है, it's tough now to study, है ना। बात करना मुश्किल हो गया, it's tough now to talk. अरे यार व्हाट्सएप पे स्टेटस लगाना मुश्किल हो गया, it's tough now to put your status on WhatsApp. ऐसे आप बना सकते हैं। ये बहुत काम का है और इसे भी हम डेली लाइफ में यूज कर ही लेते हैं। लीजिए, बातों बातों में बिल्कुल पता नहीं चला क्लास का एंड हो गया। और अगर आप यहां तक मुझे देख रहे हैं तो आपको बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि आप बहुत मेहनती हैं और आप पूरी वीडियो देख चुके हैं, इसका मतलब आपने पूरी क्लास अटेंड की है। वक्त है होमवर्क का। यहां पर कुछ सेंटेंसेस हैं, ये उन्हीं में से हैं जो मैंने आज आपको सिखाया है, तो आप इसकी English जरूर बनाइएगा ताकि आपकी इतनी मेहनत का कुछ फल नजर आए और पता लगे कि आपने बहुत मेहनत की है। आंसर वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर पोस्ट कर दीजिएगा, मैं आपके आंसर को जरूर चेक करूंगा, हट दूंगा। आप भी एक दूसरे के आंसर को चेक किया कीजिए, ठीक है ना। तो इसकी English कमेंट सेक्शन में बनाइए। और हाँ दोस्तों, इसके अलावा आप मेरी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड या फिर ऑर्डर कर सकते हैं मेरी किताब अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से, फ्लिपकार्ट <laughs> फ्लिपकार्ट से, दोनों के लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अब जाओ इस वीडियो को सबके साथ शेयर करना, जाते जाते एक प्यारा सा लाइक देकर जाना।